जैहीं दोस्तों तो आईए मैं अगर बात करूँ इस वीडियो में BPSC TRE 1.0 and 2.0 के बारे में तो देखिए फिर से अब इसके जो आगे का प्रोसेस है उसमें तेजी देखने को मिला है और जैसा कि मैं अभी आपके भी अपडेट करने वाला हूँ तो आप लोग अभी थमेल देख के भी समझते होंगे क्योंकि 15-20 के बीच में ही जो स्कूल एलोइटमेंट होने वाले थे तो ACSK के पाठक चुटी ले लेने के कारण इसे डिले कर दिया गया और फिर से इस काम में तेजी देखने को मिला है तो इसे में आईए मैं आपको पूरे अपडेट इस वीडियो के माध्यम से करूँगा कि किन-किन जीलो का कल इसकूल एलोइटमेंट होने वाले हैं या परिक्रियाए कब से प्रारम होने वाली है क्योंकि देखिए अभी तो आपको नियुक्ती पत्र मिला है जब आप लोग इसकूल जोइन करेंगे तब से ही आपके सेलरी स्टार्ट हो जाएंगे तो इसके अनुसार आप सभी का बारवर कमेंट आ रहा था किसार इसकूल एलोइटमेंट लिस्ट कब तक आएगा और साथ ही बिद्याले पदस्थापन पत्र बितरन कारकरम कब से प्रावर होंगे तो मैं अगर बात करूँ तो कुछ जीलो का जो पहले दिया गया था सारा कुछ बिबढ़नी है उसको फिर से कैंसिल करके और फिर से नई तरीके से प्रावर किया गया है जिसमें से कुछ जीलो के ऐसे स्कूल है जिसका आबंटन की सूची जिलादी कारी से एप्रूबल के लिए भेज दी गई और मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि आपके जो एप्रूबल होंगे वो बिलकुल डिस्टीक से ही होंगे तो इस कारण से डिस्टीक के जो जिलादी कारी होंगे उनसे एप्रूबल मांगने की सिच्छा विवाग के जो डियो है उनके दोरा एप्रूबल के लिए भेजा गया है तो आईए इस पे मैं आपको बिस्तार से बताऊंगा और आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेश्ट कर अबंटन की सूची जिलादी कारी से एप्रूबल के लिए भेजी जियां दोस्तों आईए मैं आपको इस पे विस्तार से बताता हूं तो जितने भी दूसरे चरण के सिचक हैं चाहिए बीपीसी टीरी 1.0 सप्लिमेंटरी वाले हो बीपीसी के दूसरे चरण में चैनित नही सिचको की स्कूल आवंटन से यहाँ पे देख सकते हैं स्कूल आवंटन से जूरी औपचारिक परकिरिया है सोमबार से शुरू हो जाएगी सोमबार को भोजपूर नालंदा सिभर से एक पुरा लखी सराय और अरबल जीलो ने सिच्छा विभाग को पत्र लिखके भेजा त तो उम्मीद करते हैं कि इस बार उनको एप्रूबल जरूर मिल जाएगा क्योंकि ACS के के पाठक भी अब इसके रिलेटेड एक्षन के मूर में हैं तो मैं बात करूं तो यह सुची संबंदी डियम को भेजने के निर्देश दिये गए हैं या कबायद स्वर्ण यहां पे द आएगा तो यहां पर देख सकते हैं उसके बाद बोला गया दरसल इन जीलों के 15 तारीकों नए सिच्छकों को तो दोस्तों देखिए पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अब आपका जो सौब्ट्वेर रेंडमाइजेशन के तुरू स्कूल आवंटन होगा व आपके अपने डिस्टिक से किया जाएंगा जैसे ही ऊपर से अलइटमेंट आये या नोटिस आया कि इससे अभण बबया अब आया स्टर्ट किया जाए तो इसे आपके जो मिलना प्रादंब हो जाएंगे तो इसे मैंने अभी आपको देखाया कि कुछ दिस साथ EG ये ले हैं जो की DM देखिए DEO District Education Officer जो भी होते हैं वो अपने मन से कोई भी काम नहीं कर सकते हैं वो करने के लिए जो है जीला के जो मालिक होते हैं जीला दीकारी उन से उनका सहमती लेना ही पड़ेगा तो इसके लिए वो एप्रूबल के लिए बेजें जैसे एप्रूबल मिल होंगे और आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा इससे जुड़ी और भी कुछ अपडेट है तो आप लोग पूछ सकते हैं यह कुछ और अपडेट आती है तो मैं आप सभी के बीच करता रहूंगा और आपके जो भी डाउट हैं कमेंट बॉक्स में